हलो दोस्तों ग्लीफुलिस्टाडी मां पस्वाबत है चलिए आज हम लोग एससी सी एचेसल में पूछे गए रिजिनिंग करेंगे ठीक है दोस्तों यह हम लोगा एससी सी एचेसल सीजी एल एमटी एससेजीडी सभी एक्जामों के लिए बहुत ही मौतफूर रहे ठीक है चलिए इस्टार्ट करते बिना टाइम वेस्ट के देखिए पहला क्वेस्टन यहां पर क्या दिया हुआ चलिए देखिए यहां पर दिया हुआ पहले वान फिर एट फिर नाइन फिर 24, 25 फिर 260 तो यहां question मार के जगा पर क्या होगा तो हम यहां पर यह absorb कर सकते है कि देखिए पहला क्या है वान उसके बाद एट तहीं यह वन क्या है वान का square है यह दो का Q है ठीक है फिर वहां 3 9 दिया हुआ है तो 9 हम लोगा क्या है 9 हम लोगा 3 का square है फिर दिया है 64 तो 64 क्य है ठोर का क्यूं तो हमों का ऐसे चला वन के स्क्वेर दो का क्यूं तीन के स्क्वेर चार का कि Hий में सब्राइब 500 फिर चे का किउंड धीब फिर क्या होगा पिर साथ का स्क्वेर हो जाएगा तो सάλने नहीं में होका स्ब्राइब 500 я का करेक्ज gli दिए हो पाप में क्या दिये गए हैं कि जिसनगत हैं छार अच्छर तरह से संगत है और और एक असंगत है तो असंगत अ चाहर का चेयन गरें ठीक है मनत तीन एक ही तरह से मिल रहा वहाँ जो आलग है तीन चारों से उसको अम लों कह सेलेक्ट करना तो दे 걸 केऊँ यहां पर जह तो और Z दिया है तो J का भैलू कितना होता हम लोगा इसका 10 होता 20-16 अब इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 26 26 जो हम लोगा Z नमबर पाता ठीक है वैसे यहाँ पर देखिए दो नमबर आप्चन M दिया है M Q S M का होता है 13 Q का 17 इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 30 लेकिन हम लोगा 19 यहाँ पर S दिया है S का भैलू होता है 19 तो यह हम लोगा सबसे अलग है ऐसे नहीं फिर भी हम लोग यह दो ठोप्चन इसको भी चेक कर लेते ठीक है वैसे ही यहाँ पर दिया हुआ एप एच इन ठीक है एप का भैलू चाओ एच का भैलू तार चाओ चौदा इन होता है ठीक हम लोगा करेक्ट एंसर हो जाएगा कि चलिए अगला कुशन देराब बढ़ते हैं देखिए उस बिकल्प का चैन करें जिसमें संख्याओं के बीच वही संबन्ध है जो दिये गए संख्या यूग मक्की संख्याओं के बीच है ठीक है जो रिलेशन ब्यालिस से 18 में है वही रिलेशन इस चारों ओप्षन में हम लोग को ढूणना है ठीक है तेक और आप ट्र कैसे करते हैं देखिए यहां पर दिया है 42 42 में से अगर हम 18 को घटाते हैं तो मेरा आएगा कितना घटाईए तो आएगा हम लोग का 24 24 आएगा आप देखिए 24 आए अब इसी 24 को हम लोग कैसे लिख दिया है उल्टा का लिखेंगे तो क्या हो जाएगा 42 ऐगा 42 तो ऐसा ही रिलेशन इसमें ढूंड़ना है ठीक तो देखिए 19 कि 19 में सब पांच जाएगा तो कितना बचेगा 14 14 वुह मां का लिखेंगे तो कितना बचाएगा 41 तो यह होगा नहीं एक चलिए आगला देखते हैं थिर देखिए यह 10 10 में से अगर 9 को घटाते हैं तो कितना आएगा हम लोगा जीरो एक काएगा तो इसको अगर हम पुलाट कर लिखे तो इसको 10 लिख सकते हैं तो लिख सकते हैं यह हम लोगा करेक्ट एंसर हो जाएगा वैसे ही इसको चेक करते हैं अगला 31 31 में से 29 को हटाएगे तो कितना बचेगा दो दो को ऐसे लिख सकते हैं जीरो टो अबर इसको पुलाट को लिखते हैं तो बीस बनेगा यह भी नहीं है फिर इसको भी चेक कर लिए यह से वेंटीवान माइनास 45 तो कितना आएगा वेंटीवान में से 45 गटाएगे तो 11 में से 5 यह चाओ ठीक चारी यह दो चाबी चाबी उसको प्लाट को लिखेंगे तो 62 यह भी नहीं है तो करेक्ट एंसर यह भी है दोस्तों इसमें यहीं नहीं की एक ही लोग सकता है मैं इस लोजिक से किया हूँ कोई और कोई और लोजिक बता सकता ठीक है जिसमें कोई बड़ी बाद नहीं है ठीक है आप भी कोई लोजिक दुसरा लगा सकता है अगर पता चले तो जरूर कमेंट करका बताएं चलिए अगला कुशन के दरह बढ़ते हैं देखिए इसमें दिया है जो सम्बंद पाइथागोरस का जियोमेती से है वही सम्बंद केपलर का किस से है तो पाइथागोरस ये जियोमेती से सबको पता है तो केपलर किस सम्बंद है केपलर हम लोगा खगोल सास्थ से सम्बंदित है ठीक है यह इसका करेक्ट एंसर हो जा प्रवानिक्स होगा नहीं करेक्ट एंसर क्या होगा खगोल साज है ठीक है ग्रहों का नियाम किसने प्रित पाई तो के पुलार नहीं ठीक है यह खगोल साज से रिलेटेड है चलिए अगला कुशन के तरह बढ़ते हैं देखिए यह ब्लार निलेशन का क्युशन है बी एक आई के लाउता पूत्र है ठीक है टो इसका पूत्र है एक यहां पर बनाते हैं इसका पूत्र कौन है बी है ठीक है इसको पुला से डीनोट करते हैं jna cd की मा है c कौन है d की मा is da side में बनाते हैं सी है वह क्या है माहर d की किसका टीक एक सी की मा है ठिक है यह है जो है यह सी की माह है मनलब यहां पर स्ण होगा हुए nash की मां है तो बताए बी और देखिए यहां पसी यह जो यह वाला डाइग्राम था इसको यहां पुका देट यहां हो जाएगा और चलिए तो बताए बी का डी से दिए से क्या सब्सिता कि मा है तो यह क्या होगा बी और दिएस प्ति हुए इस यह क्या कौन है डि है लेकिनली का है बी का डी से क्या रिलेशन है तो यह इसका कौन हो जाएगा मामा हो जाएगा क्योंकि इसका कि सी का भाई है ठीक है बी तो क्या लाएगा मामा डी का मामा लाएगा तो मामा यह आपको करेक्ट एंसर हो जाएगा से लिए अगला कुछिन हित्रों बढ़ते हैं हो लो देखिए दोस्तों बहुत ही अच्छा question है बस से यात्रा करते समय एक ब्यक्ति आटो रिक्सा को किये गए भुगतान के 10 गुना से 60 अधिक खर्च करता है उसके दुआरा खर्च की गई कुल रासी आटो रिक्सा के लिए भुगतान किये गए किराय की 13 गुना है तो बाता है कि उसने बस और आटो पर कुल मिला का कितनी रासी खर्च की तो चलिए करते हैं देखिए क्या बुला बस से यात्रा करते समय एक ब्यक्ति आटो रिक्सा को किराय पर किये गए भुगतान से 60 अधिक करता तो आटो आटो पर मालेह ऐसी एक सुर्पिया कर रहा तो बस पर कितना कर रहा आटो उसके दोरा खर्च की गई कूल रासी उसके द्वारा खर्च की गई कूल रासी और रिक्सा के भुगतां कि ये गए किराय की 13 गून है तो खुल रासी इसको टोटल जोड़िये इतना रुप्या खर्चा किया ना X plus 10 X मलब 11 X plus 60 यह उसके दरा फुल खर्च की गई भुप्तान ठीक है ओटो रिक्सा के लिए भुप्तान किये गए का 13 गुना है तो अटो पर एक्स रुप्या था इसका 13 गुना के बराबर है यह ओला ठीक है अटो रिक्सा पर किये गए भुप्तान का 13 गुना है तब इसको शॉल्प कर दीजिए यहाँ 60 इधर 11 जाएगा तो क्या बचेगा 2 X से यहाँ 2 से काटेंगे तो X का भैलू कितना आगी हम लोगा 30 30 आगिया अब पूछा यहाँ पर क्या तो उसने बस तरथा आटो पर कुल मिला का कितने खर्च किया तो बस पर देखिए यहाँ पर भैलू पूट कर दीजिए बस को यहाँ पर 30 किया आटो पर अब यहाँ पर इसका बस में कितना किया तो यहाँ पर यहाँ पर तो 300-360 टोटल में जोड़ दीजिए तीस पलस तीनसो शार्ट तीनसो नवे हम लोगा करेक्ट एंसर हो जाएगा जो ऑप्सन नमबर वन है आई होप आपको यह समाझने आगिया होगा यह हम लोगा रिजिटिंग में पूछ दिया ठीक है दोस्तों चलिए अगला क्वेश्चन के तरह हम लोग बढ़ते हैं चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं देखिए उस विकल्प का चैन करें जिसमें दी गई अक्रिती अंतर निहित है ठीक है घुमाने के नमूती नहीं है जैसे है वैसे है तो देखिए हम लोगों पहले आप्सन देख लेकिन नहीं तो हम लोगा फर्स्ट आखरिती ही रही होगा चलिहें इक तो देखिए यहां पर देखिए एस ऐए ठीक फिर ऐसा हएं देकिए यह जो करेंगο एक नममर हो जाए है चलिए अगला कुष्चन के तरह बढ़ृते हैं देखिए दोस्तों आगला क्वेशन क्या है दोस नमबर निम्लीखित में से कौन निम्लीखित में से संख्याओं का कौन सा करम नीचे दिये गए समित्रान को संतुलत करेगा तो इस चारों में से कौन सा अप्शन को स्वल्व करने पर हम लोगा 78 आएगा पूछ यह करना तो इसमें तो कुछ कर नहीं सकती यह दिया और इसको स्वल्व करना पड़ेगा हम लोगे तो ठीक है तो पहला अप्शन से जाएंगे तो देखिए यहां से काटेंगे पहले तो क इसकी आएगा 18 18 ठीक 18 फिर यहां पर 6 बचे हम लोगा फिर माइनस अव 18 पर जाकिता होता है 90 ठीक 90 कि में से हम लोग 18 अटाएंगे तो ठीक है जोल डेता है पहले 96 96 में से 18 घटा यह कितना आ जाएक हम लोगा 78 तो यह हम लोगा correct answer हो जाएगा एक नमर ठीक है तो ऐसे हम लोगों यह चारों को solve करगा अगर पहला में नहीं आ तो दूसरा को solve कीजिए दूसरा नहीं आ तो दूसरा में solve करने यह करना ही पड़ेगा ऐसे ठीक है तो चलिए अगला question के तरह बढ़ते हैं हम लोग देखिए क्या बोला है नीचे दिये गए कथनों और निसकर्षों को ध्यान पुरवब पढ़े यह मानते हुए कि कथन में दी गई जनकारी सही है भले ही यह समानता रूप से ग्यात तत्यों से भीन परतीत हो ठीक तिया निधारित करे कि दिये गए निसकर्षों में से कौन सा कथन तारकिक रूप से अनुसरान करता है ठीक है तो यह कथन दिया है हम लोग कर उसे निसकर्ष निकालना है ठीक है तो बोला है कूछ लड़के हांकी खेलते है ठीक है यहां पहले चलिए बनाते इसको तो देखिए पहला दिया हुआ है कुछ लड़के हांकी खेलते हैं कुछ लड़के हांकी खेलते हैं उसके बाद कुछ लड़के बेडमिंटल नहीं खेलती ठीक और फिर तीसरा में बोला है परतेग व्यक्ति या तो हांकी खेलता है या बेड तो देखिए निसकर्स क्या दिया पहला लड़के बैडमिन्टल नहीं खेलते, देखिए यह तो गलत हो जाएगा क्योकि यहां पर बोराइब्ष नहीं- पैट हो जाएगा ठीक अब देखें कूछ लड़किया हौकी खेलती है ठीक कूछ लड़किया बेंड मिनटन नहीं खेलती और कूछ लड़किया बेड sources क्या खेल लेी होंगी वहांकी क्योंकि परत्यक भ्यक्ति या तो हाँकी या बेंड मिनिंटल खेलता है ठीक तो ये सय कुछ लड़किया हाँकी खेल रही होगी ति ये दुसरा सब्सक्राइक चुनली मेद चुanter है कोई भी ऐसा नहीं है जो हांकी और बेड्मिन्टल दोनों खेलता है ठीक तो ये भी बात चाहिए है क्योंकि दोनों कोई नहीं खेलता है परत्यक व्यक्ति या तो हांकी खेलता है या बेड्मिन्टल इसलिए option नमर हमारा 2 और 3, 2 और 3 ठीक है 2 और 3 ठीक है क्योंकि last बोला ही हुआ है हम लोगा परत्यक व्यक्ति या तो हांकी कहलता है या बेड्मिन्टल ठीक दोनों का दोनों के बारे में कुछ बोला नहीं है ठीक इसलिए हम लोगा केबल 2 या तीन सही होगा चलिए अगला question के तरह बढ़ते है तो देखिए दोस्तों अच्छरों के उस सायोजन का चैन कारे जिसे अच्छर सिर्कला में रिकता स्थानों पर क्रामित भार क्रामित रूप से भारे जाने की सिर्कला पूरी हो जाटिक है तो देखिए इस टाइप के question करने जब पहले क्या करते हैं पहले गिन लेते हैं हम लोग कि total ये कितना है यहाँ से आता कितना संक्याटिक है तो गिन लेते हैं 2, 2, 3, 5, ठीक है 5, 5, 10, 10, 5, 15, 15, 15, 15, 16, 21, ठीक है 21 है जब 21 हो तो हम लोग ये लगाते हैं 21 सो 7 into 3 में तोड सकते है 7 का 3 में तोड़ दिजे इसको या 3, 3 करके 7 वारवर ठीक है अगर पाल लिजे 20 होता तो क्या करते हैं उसको 4 into 5 में तोड़ ठीक है कैसे तोड़ ते चलीए देखिए इसमें 7 into 3 है ठीक तो पहले साथ में तोड़ते है साथ इंडू तीन में तो देखिए यहां से एक प्टो लाइन टन देंगे दो तो तिन पांच प्टो। चाहट है फिर यहां से तीन तीन-ती छोष एक क्सा ख्यान पैज हो ते पहुए तीन-ती प्टेस्फ करदकर इसमें भरे फिर आगे देखिये क्या आना चाहिया यहाँ पर कुछ है नहीं नहीं पर सकते फिर इसमें देखें थोड़ वड़े तक इसमें भरें फिर यहाँ पर भी क्या आएगा एगा छलिए फिर आगे देखते हैं तो दैखिए यहां लोगा करीब भार गया है यह इसमें यह यह living a फिर क्या आएगा यहां पर ऋह ए फिर क्या बा c impressed यह चाहले यहां पर यह तियर्क हम लोगा sudah से कर सकते यह इसको भर सकते हैं इसमें भी भरते है पहले क्या आएगा यहां पर यहां पर आएगा A फिर क्या है B है अभी इसमें देखकर भर सकते हैं उसके बाद दो ठो ए ए ठीक है उसके बाद दो ठो ए के बाद C दो ठो ए के बाद C था ना तो C देखिए यहां पर हम लोगा छुट गिया C जो होना चाहिए है यहां पर हम लोगा दो ठोट एक बाद C ठीक है उसके बाद क्या आएगा B C तो देखिए हम लोगा करेक्ट इंसर कौन सा देखिए A A आया फिर C B C B फिर A C A C उसके बाद A W C ती हम लोगा करेक्ट इंसर हो जाएगा यहां पर यहां आप इल्मिनेशन मेटर्ट भी लगा का चार्ट सकते है इसको ठीक है तो चलिए अगला क्विशन के दरब बढ़ते हैं हम लोग तो देखिए दोस्तों चार संख्या यूग दिये गए हैं जिन में से तीन किसी ना किसी तरह से समाने एक असंगत है तो उस असंगत यूग में का चैन करें ठीक है तो चलिए इसमें लगाईए क्या लग सकता ठीक है लोगिक तो देखिए मेरे को तो यह कि यहां पर दीख रहा तेखिए कि 16 जब 16 है ठीक 16 को जब हम 2.5 से गुणा कर रहे तो 16 दुना 32 सा 32 चालीस हो जा रहा ठीक इसमें वैसे ही अगर हम 28 को 2.5 से गुणा करते हैं 2.5 तो 28 दुना 56 ना 56 ना 14 कितना हो जाएगा सत्तर हो जा रहा ठीक अब देखिए 332 इंटू 2.5 करेंगे तो कितना हो जाएगा 320 इंटू 2 करेंगे तो 640 640 और 160 कितना हो जाएगा हम लोगा 0, 6, 10, 0, 80 लेग साथे 800 हो जा रहा ठीक 800 हो जा रहा ठीक और इसको देखिए 4 नमबर अप्शन को देखिए 120 गुणे अड़हाई किये 2.5 तो कितना है 240, 240, 60, 300 ठीक है तो देखिए ये तीनों हम लोगा करेक्ट आया ये अठाई कुना करने से सही आ रहा है एक तम इतना दिया हुआ इतना ठीक लेकिन ये अलग आ रहा तो हम लोगा अप्शन नमबर 3 करेक्ट होगा ये चारों में कौन सा अलग है तो ये 320 इस्टू 480 हम लोग अब करेक्ट एंसर हो जाएगा आई होप आपको समझ में आगी आपको चलिए अगला कोईशन के तरफ बढ़ते हैं कि देखिए क्या दिया हुआ है उस भी कल्प का चैन करें जिसमें संख्याओ का आपस वही सबंद है जो दिये गए समुच्य की संख्याओ के मद्य है जैसे 3, 6 और 30 के बीचे वही समद इसमें ढूंदना है तो देखिए इसमें क्या है कैसे आ रहा तो देखिए कि लगाते है पर इसमें क्याइं लग रहा तो देखिए हैं तीन का स्क्यूर करेंगे इसमें से मायनस 3 करने से क्या रहा रहा चाव किया है यह हम लोगos में लोगो से हम लोगों को बताना क्यों सबतने हैं चलिए चारों करते हैं उसी लॉजिक से तो पांच का स्क्वेर करते हैं 25 25 में से 5 गिया कि अब 20 का स्क्वेर करते हैं तो 400 400 में से 20 गटाएंगा तो 380 हो रहा नहीं आ रहा ठीक है छोड़ दिए चलिए अगला question अगला option पर चलते हैं तो अगला देखें चार का स्क्वेर कितना होगा 16 ठीक है इसमें से 4 गटाएं कितना हैं 12 अब 12 करेंगे तो 144 144 पर से 12 गटाएंगे तो कितना आएगा 102 जो कि जैसे यह था वैसे हम लोगा यह option हम लोगा करेक्ट एंसर हो जाएगा तो दोस्तों आज के लिए हम लोगा इतना ही रखते हैं आपको यह सम्मझ में आया होगा अगर यह वीडियो सम्मझ में आया तो प्लिस लाइक चरू किजिएगा चलिए बाए